Hey everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. दुआ करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Swiss Beauty one brand makeup tutorial. इस मेकअप लुक को करना बहुत ही आसान है गाइस, और इस मेकअप लुक को आप कर सकते हो किसी भी वेडिंग फंक्शन में, पूजा में, पार्टी में, या फिर आप कहीं मार्केट वगैरह जा रहे हो। अगर आपको इस तरह का मेकअप लुक पसंद है तो भी आप इस मेकअप लुक को बहुत आसानी से कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। और आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरे videos हेल्पफुल लगते हैं, अच्छे लगते हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपसे मेरी आने वाली कोई भी न्यू वीडियो मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं इस मेकअप लुक को गाइज आप कर सकते हो बहुत ही ईजी दो या तीन सिंपल स्टेप्स में। तो चलिए देख लेते हैं गाइज। यहाँ पर मैं अपने फेस को वॉश कर चुकी हूँ अच्छे से, और अब मैं यहाँ पर सबसे पहले अपने टोनर की हेल्प से अपने फेस को थोड़ा क्लीन कर लूँगी इस तरीके से। और ये बायोटिक का टोनर है गाइस, बहुत ही अमेजिंग टोनर है। इसका रिव्यू ऑलरेडी मेरे चैनल पर शेयर किया हुआ है, तो प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ as a face primer Saundarya aloe vera gel. ये पतंजलि की एलोवेरा जेल है और इसे मैं प्राइमर की तरह अपने फेस पर लगा लूँगी। इसके बाद गाइज़ मेरे पास swiss beauty का कोई भी कंसीलर वगैरह तो नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर swiss beauty का ये फाउंडेशन लूँगी और इसे एज अ कंसीलर अपनी आइज़ पर लगा लूँगी ताकि मेरी आइज़ पर जो भी डार्क सर्कल्स हैं, पिगमेंटेशन है, वो हाइड हो जाए अच्छे से। वैसे तो आपको बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन वगैरह या डार्क सर्कल नज़र नहीं आएंगे, बट लिटिल बिट तो हर एक आइज़ में, you know, हर एक के फेस पर थोड़े बहुत होते ही हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर इसे अच्छे से एज अ कंसीलर की तरह लगा लूँगी। और इसे एक फ्लैट फाउंडेशन ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लिया है मैंने। अब मैं यहाँ पर पर्पल का कॉम्पैक्ट पाउडर लगा रही हूँ, थोड़ा सा अपने फाउंडेशन को सेट कर लूँगी। कुछ चीज़ें थी मेरे पास swiss beauty की और कुछ चीज़ें, एक दो चीज़ें नहीं हैं, बट it's okay क्योंकि मैंने मैनेज कर लिया है इसके बिना भी। इसके बाद मैं यहाँ पर अपनी आईब्रोज़ को कोम कर रही हूँ इस स्पूली की हेल्प से। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ swiss beauty का ये आईब्रो पाउडर है। और गाइस आईब्रोज़ को फिल करने से पहले एक बार कोम कर लीजिएगा इस तरीके से स्पूली की हेल्प से, ताकि आपको पता चल जाए कि आपको आईब्रोज़ को कहाँ कहाँ से फिल करना है। इससे काफ़ी हेल्प मिल जाती है आईब्रोज़ को अच्छे से फिल करने में। तो ये भी बहुत अच्छी टिप है, इसे ज़रूर गौर कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने एंगुलर ब्रश की हेल्प से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लिया है अच्छे से यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ swiss beauty के ब्लश पैलेट से ये पिंक कलर का शेड लूँगी और इससे अपनी क्रीज लाइन पर लगाते हुए ब्लेंड कर लूँगी। इसे मैं एज अ ट्रांजिशन शेड लगा रही हूँ गाइस, क्योंकि swiss beauty का मेरे पास इस तरीके से जो मैट आई शेडो पैलेट होते हैं ना वो नहीं था, लेकिन हाँ glitter eye shadow palette है मेरे पास swiss beauty का। तो आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हो ब्लश को भी एज आई शेडो भी। इसके बाद मैं ये swiss beauty का जेल आईलाइनर लूँगी और एक स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से पूरी आईलिड पर इस तरीके से लगाते हुए अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी। और आपको बहुत ज़्यादा क्लीन होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक तरह से आपने पहले स्मोकी आई लुक क्रिएट करना है। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया है।
इस तरीके से ब्लेंड कर लीजिएगा। और अब मेरी जो क्रीज लाइन पर आपको थोड़ा सा जो पिंक शेड मैंने पहले लगाया था वो अगर थोड़ा डल लग रहा है आपको तो आप एक बार और थोड़ा सा शेड ले लीजिए। पिंक कलर का ही सेम शेड ले रही हूँ जो कि क्रीज लाइन पर लगाया था, उसे इस तरीके से थोड़ा सा मैं ब्लेंड कर लूँगी और लगा लूँगी। इसके बाद मैं ले रही हूँ स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से कंसीलर और इस कंसीलर को मैं इस तरीके से इनर कॉर्नर्स में और हाफ आईलिड पर लगा लूँगी। आउटर कॉर्नर पर मैं इस कंसीलर को नहीं लगाऊंगी क्योंकि जहाँ भी मुझे ग्लिटर्स अप्लाई करने हैं बस वहीं मैं इसे अप्लाई करूँगी ताकि मेरे जो ग्लिटर है वो अच्छे से स्टिक हो जाएँ। इसके बाद मैं ये स्विस ब्यूटी के ग्लिटर आई शेडो पैलेट से गोल्डन कलर की ग्लिटर्स ले रही हूँ, फिंगर की हेल्प से लगा लूँगी। पहले मैंने फिंगर की हेल्प से अप्लाई किया और जहाँ भी थोड़ा सा आपको इनर कॉर्नर्स में गैप दिख रहा है इसे मैं ब्रश की हेल्प से फिल कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने इनर कॉर्नर्स में भी ग्लिटर को अप्लाई कर लिया है। आपको जैसे भी इजी लगता हो आप लगा सकते हो। एक्स्ट्रा मैंने ये जो भी फॉल आउट हुआ था रिमूव कर लिया है फ्लफी ब्रश की हेल्प से ग्लिटर्स को। तो ये देखिए मैंने इनर कॉर्नर्स में भी ग्लिटर को अप्लाई कर लिया है। अब मैं जेल आईलाइनर को अप्लाई करूँगी। आप चाहें तो स्मॉल आईलाइनर भी लगा सकते हो। आपको अगर विंग्ड आईलाइनर पसंद है तो आप वो भी लगा सकते हो। मैं यहाँ पर स्मॉल सा विंग्ड आईलाइनर लगा रही हूँ। जैसा भी आपको पसंद हो अपने अकॉर्डिंगली आप चूज़ कर सकते हो, क्योंकि आईज़ के अकॉर्डिंगली भी विंग्ड आईलाइनर अच्छे लगते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेबलिन का मस्कारा, क्योंकि मेरे पास swiss beauty का मस्कारा भी नहीं था और मैंने परचेज़ करना था गाइस, क्योंकि मैं इस लुक को करना चाहती थी और मैंने परचेज़ करना था इन चीज़ों को, लेकिन आप जानते ही हैं कि लॉकडाउन हो चुका था तो मैं इसलिए परचेज़ नहीं कर पाई हूँ। और जेल आईलाइनर को ही गाइस मैंने एज अ काजल लगा लिया था, काजल की तरह लगाकर मैंने थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया था। आप देख सकते हो लोअर लैश लाइन पर। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ, ये है पर्ल इल्यूमिनेटर मेकअप बेस। ये swiss beauty का ही पर्ल इल्यूमिनेटर है, काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हो शाइन बहुत अच्छी आ जाती है फेस पर। और इसके बाद मैं ये फाउंडेशन लगा रही हूँ। ये है swiss beauty का daily wear light weight foundation, जो कि मैंने एज अ कंसीलर अपनी आईज़ पर अभी अप्लाई किया था। सेम वही फाउंडेशन लगा रही हूँ। और यहाँ पर मैं एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी इसे ब्लेंड कर सकते हो। और इसका रिव्यू भी गाइस दोनों प्रोडक्ट का मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है, तो प्लीज़ गाइस मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट को एक बार चेक कर लीजिएगा। और अब मैं कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से अपने फाउंडेशन को सेट कर लूँगी। आप सोचेंगे कि ये शेड कुछ और था और अब कुछ और है। गाइस मैं जानती हूँ कि ये मेरा परफेक्ट शेड नहीं है, बट जब इसे आप लगाते हो थोड़ी देर बाद ही अपने आप सेट हो जाता है। इसके बाद मैं ये swiss beauty की कंटोर स्टिक से कंटोरिंग कर लूँगी अपने फेस की। और ये two in one contour stick है और एक तरफ इसमें हाईलाइटर है, तो काफ़ी अच्छी है ये भी कंटोरिंग स्टिक, ईजिली ब्लेंड हो जाती है। यहाँ पर मैं कंटोरिंग ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर रही हूँ।
अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का ब्लश। नेक्स्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ हाइलाइटर। सेम पैलेट से मैं हाइलाइटर भी अप्लाई कर लूँगी क्योंकि इसी ब्लश पैलेट में हाइलाइटर भी दिया हुआ है। सभी प्रोडक्ट्स की आपको लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ लिपस्टिक। अब मैंने यहाँ पर लिपस्टिक भी लगा ली है। सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा और पसंद है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको मेरा ये मेकअप लुक कैसा लगा। जैसा कि आप देख सकते हो गाइज़ कि मेरी ड्रेस में भी मरून और गोल्डन कलर है, तो ऐसा ही लुक करने की कोशिश की थी, golden glittery eye with maroon lipstick. पसंद है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ और भी अमेजिंग सी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.